हाय फ्रेंड्स, welcome करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आप सबके लिए मैं गुड न्यूज़ लेकर आई हूँ। पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसीज आउट हुई है। हर क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज को डिवाइड कर रखा है और बैकएंड की ही सारी की सारी वैकेंसीज है इवन। और कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या यहाँ पे प्रोसीजर रहेगा अप्लाई करने के लिए, सारा मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करूंगी। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर करना, बेल बटन को साथ में ज़रूर प्रेस करना। इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। चाहे आप All India में कहीं से भी बिलोंग करते हैं, आपको पता है हर एक Govrt Jobs हमारे चैनल के जरिए आपको सबसे पहले बताई जाती है, वो भी विद नोटिफिकेशन आपको हमेशा बताई जाती है। चाहे स्टेट की वैकेंसीज हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसीज हो, आपको सबसे पहले बताई जाती है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करेंगे रिक्रूटमेंट की। यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज को डिवाइड कर रखा है, बताना चाहूँगी इसमें हर क्वालिफिकेशन के हिसाब से अलग अलग वैकेंसीज है। उसमें भी अलग अलग प्रोफाइल, अलग अलग पोस्ट के हिसाब से पोस्ट, टोटल पोस्ट को भी डिवाइड कर रखा है। बात करेंगे सबसे पहली पोस्ट की। यहाँ पे जो सबसे पहली पोस्ट है यूडीए कम अकाउंटेंट की है। इसके लिए 200 पोस्ट आउट हुई है। इसके लिए ग्रेजुएशन मांगी हुई है कॉमर्स में। अगर आपने कॉमर्स में ग्रेजुएशन की है, यानी कि बीकॉम की है, पहली पोस्ट की अगर हम बात करें तो ठीक है, पहली पोस्ट के लिए बीकॉम अगर आपने की है, 200 पोस्ट आउट हुई है यूडीए कम अकाउंटेंट के लिए। नेक्स्ट जो पोस्ट है देखिए स्टेनोग्राफर की है, स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री की, इसके लिए भी 200 वैकेंसीज आउट हुई है। ग्रेजुएशन अगर आपने किसी भी डिसिप्लिन में की है, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इसके लिए आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी डिसिप्लिन में की है, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। अगली जो पोस्ट है लोअर डिवीजन असिस्टेंट की है, इसमें 200 वैकेंसीज आउट हुई है। इसके लिए भी अगर आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में की है, आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो पोस्ट है बेंच असिस्टेंट की है, इसके लिए 200 वैकेंसीज आउट की गई है। इसके लिए भी अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है किसी भी डिसिप्लिन में, आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो पोस्ट है टाइपिस्ट की है, 200 वैकेंसीज आउट हुई है। अगर आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में की है, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो पोस्ट है सिक्स नंबर पे आप देख सकते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर की है। इसके लिए 400 वैकेंसीज यहाँ पे आउट की गई है। अगर आप पास हो H S S L C तो आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए 400 वैकेंसीज है डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। उसके बाद कॉपिस्ट के लिए वैकेंसी है 200, इसके लिए भी सेम क्वालिफिकेशन मांगी गई है। ऑफिस पीएन के लिए 200 वैकेंसीज आउट हुई है। क्लास एट्थ पास अगर आप है, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। अगली जो पोस्ट है चौकीदार के लिए है, इसके लिए भी अगर आप एट्थ पास हो, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। बात करेंगे एज लिमिट की। एज लिमिट देखिए जनरल के लिए मिनिमम 18, मैक्सिमम है 38। उसके बाद ओबीसी एमओबीसी के लिए मिनिमम 18, मैक्सिमम 41। एससी एसटी के लिए देखिए मिनिमम 18 और मैक्सिमम है 43। इसके अलावा भी 5 से 7 साल का एज रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे stenographer, lower division assistant, bench assistant, typist और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपका जो है टेस्ट होगा, स्पेलिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे 20 मार्क्स का, 10 मिनट आपको दिए जाएंगे। टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे 20 मार्क्स आपको, 20 मार्क्स का रहेगा, 10 मिनट आपको दिए जाएंगे। ऑनलाइन एमसीक्यू टेस्ट होगा 10 मार्क्स का, इसमें भी आपको 10 मिनट्स दिए जाएंगे, मतलब 50 मार्क्स का होगा, 30 मिनट्स टोटल आपको दिए जाएंगे। फाइनल सिलेक्शन देखिए इसके लिए lower division assistant, bench assistant, typist, data entry operator, copyist के लिए रिटन टेस्ट आपका होगा 100 मार्क्स का, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा 50 मार्क्स का, यानी कि 150 मार्क्स का। सेम इसी तरह से स्टेनोग्राफर का रहेगा, इसी तरह से डेटा एंट्री ऑपरेटर का और कॉपिस्ट का। बाकी वैकेंसीज के लिए बता देती हूँ क्या क्या सिलेक्शन प्रोसीजर बताया गया है। अब जिस तरह से इन्होंने हर पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन बताई है, इसी के साथ साथ अलग अलग सैलरी यहाँ पे बताई गई है, अलग अलग एडिशनल क्वालिफिकेशन भी यहाँ पे बताई गई है, वो क्या क्या है वो बताना चाहूँगी। सबसे पहले देखिए यूडीए कम अकाउंटेंट के लिए 200 वैकेंसीज मैंने आपको बता दिया था कि बीकॉम अगर आपने की है आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ फर्स्ट वाली जो पोस्ट है इसके लिए इन्होंने सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है अकाउंटिंग में, आपकी thirty five thousand per month इसके लिए सैलरी होगी। नेक्स्ट जो पोस्ट है स्टेनोग्राफर की, इसके लिए एडिशनल जो क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन के अलावा इन्होंने मांगी है, सर्टिफिकेट अगर आपके पास है स्टेनोग्राफी में फ्रॉम आईटीआई, आईटीआई में या पॉलिटेक्निक में, ठीक है, किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से आप अप्लाई कर पाओगे। थर्टी फाइव थाउजेंड इसके लिए भी सैलरी है। नेक्स्ट जो पोस्ट थी लोअर डिवीजन असिस्टेंट की, जिस इसके लिए भी 200 वैकेंसीज है, इसके लिए भी ग्रेजुएशन मांगी हुई है, आपको पता है, इसके लिए यहाँ पे थर्टी थाउजेंड सैलरी बताई गई है। इसी तरह डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए H S S L C, ठीक है, इसके साथ यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है प्रोफिशिएंसी आपकी होनी चाहिए ऑपरेशंस ऑफ कंप्यूटर में, इसके लिए आपकी सैलरी टेन थाउजेंड बताई गई है। आगे भी वैकेंसीज की मैं आपको डिटेल्स में बता देती हूँ और इसके लिए सैलरी भी मैंने आपको बता दी है और अप्लाई करने के लिए और टेक्निकल नंबर वो भी मैं आपको बता देती हूँ। असम पुलिस की तरफ से ही रिक्रूटमेंट का नोटिस आया हुआ है, असम ही जॉब लोकेशन आपकी होगी। नेक्स्ट जो पोस्ट है कॉपिस्ट की, इसके लिए टू हंड्रेड वैकेंसीज है, सेम क्वालिफिकेशन है, इसके लिए भी देखिए आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा इंग्लिश में और ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ असम में आपका होगा, ठीक है, इसके लिए नाइन थाउजेंड सैलरी बताई गई है। ऑफिस पीएन के लिए यहाँ पे एट्थ पास है, एडिशनल क्वालिफिकेशन पे यहाँ पे उन्होंने फिजिकल टेस्ट ही आपका होगा, उसी के बिहाफ पे आपकी सिलेक्शन होगी। सेम इसी तरह से चौकीदार का सिलेक्शन प्रोसीजर है जो कि पीएन का है, यानी कि उसमें सिर्फ आपका फिजिकल टेस्ट ही होगा। अप्लाई करने के लिए ये ऑफिशियल साइट पे आपको विजिट करना है, तीस जून दो हज़ार उन्नीस से पहले अप्लाई कर लेना है। ये टेक्निकली नंबर भी इन्होंने दे रखे हैं, कुछ भी आपको हेल्प चाहिए आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। ये व्हाट्सएप हेल्पलाइन है, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है। सो मैं आपको और नोटिफिकेशन का लिंक दूंगी, पढ़ के फिर अप्लाई करना। लाइक कीजिएगा वीडियो को। Thanks for watching.